हेलो दोस्तों, मैं Bisan Dutt tips only win से। आज हम बात करेंगे दोस्तों HYderabad race की और HYderabad golconda oaks है और सेकेंड जनवरी की रेस है दोस्तों 2023 और पहली रेस बारह बज के चालीस मिनट में, आखिरी रेस चार बज के पैंतालीस मिनट में, टोटल नौ रेस है दोस्तों। और पहली रेस 1400 मीटर क्लास फोर की है, इसमें टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड में पिक करके चलूँगा। एक नंबर स्ट्रॉस लास्ट टाइम याद होगा यार सभी को, थोड़ा सा इसमें घोड़ा गेट पे ही प्लांट हो गया था और उसके बाद यहाँ पे बुक में रन दिखा नहीं रखा, बट उसके बाद मोक दे के आ रहा है घोड़ा और उम्मीद करते हैं यार स्टार्ट टू फिनिश जीते। लास्ट टाइम 1200 में बहुत बढ़िया जीता था। और दो नंबर है सिटी क्रूज यार, आ, अगर लास्ट रन देखा जाए तो होपिंग क्लाउड के आगे गुड थर्ड लगा है, होपिंग क्लाउड ओक्स भाग रहा है फाइनल एंट्री लेके, तो कहीं ना कहीं पे ये घोड़ा यार यहाँ पे बनता है। और 1600 से 200 मीटर शॉर्ट ही जाना है। उसके बाद है सूर्यवाहन अपसेट कर सकता है दोस्तों। पाँच नंबर अरबा वाहिद अरबा, ये भी आप क्लास फाइव जीत के आया है और यार अपसेट आप इसे भी कंसिडर कर सकते हैं या ये कह सकते हैं किसी की प्लेस खाएगा घोड़ा। और उसके बाद है सात नंबर फ्लेमिंग फाल्कन, बेंगलोर से घोड़ा आया था और 1200 मीटर में हेड से चौथा हुआ था निखिल नायडू के नीचे, और निखिल नायडू बैठा था मेरे ख्याल से यार, या बी निखिल। और इस उसके बाद लास्ट टाइम ये विड्रॉन हुआ है घोड़ा यार, और इस बार ही उम्मीद कर सकते हैं घोड़े से बिल्कुल ये बोर्ड में रहे या जीते, बेटर रन दे। और इसमें जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, एक नंबर स्ट्रॉस सूरज नायडू और सात number Fleming Falcon B Nikhil. Second race में आ जाते हैं दोस्तों, थ्री ईयर ओल्ड की रेस है 1400 मीटर की। एक नंबर हंटिंगटन, लास्ट विक्ट्री बहुत बढ़िया थी यार और मैं सिलेक्शन में भी लेके चला था तो यहाँ पे। उसके बाद है दो नंबर एश्योर सक्सेस, ये भी हंटिंगटन के साथ ही भागा हुआ घोड़ा यार। यहाँ पे ये तीन चार रुपये का भाव था, लग रहा था घोड़ा, और क्या हुआ है कोई इंसिडेंट दिखा भी नहीं। यहाँ पे ये इस बार ही अपसेट कर सकता है दोस्तों, फैज़ है अपसेट कर सकता है यहाँ पे। ये भी lucky nine last time steel में घोड़ा भागा था और एल्युमिनियम हो रहे हैं और यहाँ पे ट्रैक ठीक जा रहा है यार, सरप्राइज रन दे सकता है। छः नंबर पहला रन है, आप इसे भी अपसेट कंसीडर कर सकते हैं। सात number NRI double power, Huntingdon के आगे फेवरेट था यार ये घोड़ा, तो यहाँ पे इस बारी चांस इस बार ले सकते हैं आप लोग। और उसके बाद है आठ number Santa Barbara, last time withdrawn हुआ था यार, आ, और इस बारी उम्मीद कर सकते हैं घोड़े से कि बोर्ड में रहे या एक बेटर रन दे घोड़ा, पहला रन है इसका भी। और इस रेस में जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, एक नंबर हंटिंगटन अफरोज़ खान, और कहीं ना कहीं पे मैं सात का जो इसके साथ का फेवरेट था उसी घोड़े को पिक करके चलूँगा दोबारा, NRI double power Hindu Singh. Jockey change हुआ है, देखते हैं यार क्या करता है इस बारी।
और थर्ड रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1200 मीटर क्लास थ्री की है। इसमें एक number maximum glamour last time Suraj ने बहुत बढ़िया जीता है यार, एक दस की टाइमिंग में घोड़ा जीता है और बहुत अच्छी टाइमिंग है। दो नंबर टॉप इन क्लास 1400 अक्षय कुमार के नीचे बहुत बढ़िया जीता है क्लास थ्री, और उससे पहले आ, क्लास फोर ही भागा है और क्लास थ्री देखी हुई थी घोड़े ने। और उसके बाद तीन नंबर सन डांसर दोस्तों यहाँ पे सरप्राइज या ये कह लो अपसेट कर सकता है। उसके बाद है लॉरस, लास्ट टाइम काफ़ी अच्छा भाव मिल गया था घोड़े को यार, और इस बारी बिल्कुल ये रिपीट कर सकता है घोड़ा। और इसमें यार मेन तो तीन ही घोड़े दिख रहे हैं मुझे, एक नंबर, दो नंबर और सात नंबर, बट मैं पिक में लेके चलूँगा दोस्तों एक नंबर मैक्सिमम ग्लैमर दीपक सिंह। उम्मीद करते हैं एक बेटर रन दे यार घोड़ा, टाइमिंग के हिसाब से जिस हिसाब से जीता है दोबारा जीते दीपक सिंह के नीचे। और दो नंबर को पिक करके चलूँगा top in class P travel. तीसरा घोड़ा ऑब्वियस अक्षय ही है यार, बट दो ही घोड़े पिक करके चलूँगा। और चौथी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1400 मीटर की रेस है क्लास फाइव की यार। एक नंबर आइज़ा सोनू कुमार बहुत बढ़िया राइडिंग करता है यार, और 1400 मीटर में एक घोड़ा ये जीता हुआ है क्लास फाइव। उसके बाद फोर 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 भागा है क्लास, और यहाँ पे 1400 मीटर में फिर भाग रहा है उसके बाद अब तो यहाँ पे सरप्राइज बिल्कुल कर सकता है, अपसेट आप कह सकते हैं इसे। दो नंबर हॉट सीट यार, ये भी एक सरप्राइज रन दे सकता है, क्लास डाउन कर रहा है, स्टील से एल्युमिनियम हो रहे हैं जूते। और कचना लास्ट टाइम लैम हो गया था यार क्लास फाइव में, शिवांश के नीचे यहाँ पे अपसेट कर सकता है घोड़ा। लेडी डांसर गुड फोर्थ लगा हुआ है यार वंडरिंग के साथ में, तो यहाँ पे मगन सिंह जी ने अक्षय कुमार धानु या तो है नहीं या जो भी है, बट उम्मीद करते हैं मगन सिंह जी के घोड़े पे अक्षय कुमार की बैटी बेटर राइडिंग देखने को मिले दोबारा से। और पाँच नंबर मौसर नज़र रखना दोस्तों, अपसेट कर सकता है घोड़ा भी यार। आठ नंबर स्वीट मेलोडी का काफ़ी क्लोज फोर्थ हुआ था, चांस इसका भी बनता है। और ए आर सुपीरियर उम्मीद करते हैं क्लास फाइव में जीते यार इस बारी। और इस रेस में मेरा जो पिक रहेगा दोस्तों, चार number lady danger Akshay Kumar और दस number A R superior N S Santosh Raj. पांचवी रेस में आ जाते हैं दोस्तों। पांचवी रेस है 1600 मीटर क्लास वन की रेस है और Shri A S Krishna memorial cup है। घोड़े इसमें यार दो नंबर भी है और बट जो मैं टॉप में मुझे जो दिख रहे हैं वॉच माई स्ट्राइड तीन नंबर अक्षय कुमार और लागोस के साथ में गुड़थर लगा है घोड़ा यार, उम्मीद करते हैं कि जीते 1600 मीटर में। और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा पाँच नंबर केसरिया बालम।
हिंदू सिंह, यहाँ पे ये भी टॉप हॉर्सेज में दो ही घोड़े पिक करके चलूँगा। और फाइनल जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, तीन number watch my stride Akshay Kumar. उम्मीद करते हैं सिंगल घोड़ा जीते यार, मुझे यही समझ आ रहा है। बाकी वो दो तीन घोड़े जो आपको दिख रहे हैं वो भी मुझे भी दिख रहे हैं अपसेट के लिए, जैसे पाँच नंबर केसरिया बालम, प्रीमियम एक्शन और टॉप सिगरेट, तीनों ही मुझे अपसेट के लिए नज़र आ रहे हैं। और छठी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, चौबीस सौ मीटर क्लास थ्री की रेस है यार। इसमें नाइटमेयर बहुत बढ़िया राइडिंग करी थी यार सोनू कुमार ने, यहीं से मेरे को थोड़ा सा ये जॉकी नज़र भी आने लग गया। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पे यार चौबीस सौ जाना है, चांस ले सकते हैं आप लोग अपसेट यार। फ्रांसिस बैकन लास्ट टाइम अच्छी विक्ट्री थी कुलदीप के नीचे यार, विदाउट विप, और इस बार सूर्य कुमार बैठ गया है, कहीं ना कहीं पे विप का बेनिफिट भी होना चाहिए और घोड़ा दो हज़ार बहुत ईजी जीता है यार। तीन नंबर जस्ट इनक्रेडिबल, तीसरा तीसरा लग रहा है घोड़ा, एनआरआई सुपर पावर के साथ में थर्ड लगा था, गुड, काफ़ी डिस्टेंस क्लोज था यार, और वाई एस श्रीनाथ बैठ गया इस बारी, जीतने के चांस बनते हैं इस घोड़े के। नाइटमेयर के साथ में ये घोड़ा एक नंबर के साथ ही तीसरा लगा था उस दिन। ज्यूरामेंटो चांस चौबीस सौ उम्मीद करते हैं कि बेटर रन दे। पाँच नंबर यस्टरडे यार काफ़ी, ये भी एनआरआई सुपर पावर के साथ ही भागा हुआ घोड़ा है और यहाँ पे सूर्या से पीट एवर बैठ गया। वाला पेन गैलप नहीं पिक करके चला मैं, खैर। और ये रेस दोस्तों वन टू की है, तो यहाँ पे जो मुझे दो घोड़े दिख रहे हैं यार, तीन number just incredible Y S Srinath और पाँच नंबर यस्टरडे पीट एवर। सातवीं रेस में आ जाते हैं दोस्तों, चौदह सौ मीटर क्लास फोर की रेस है, थोड़ी अपसाइड रेस लग रही है ज़्यादा यार ये। Milton Keynes last time Afroz Khan के नीचे स्लो घोड़ा निकला है, उसके बाद गुड सेकंड लगा है, ग्यारह सौ में चौदह सौ जाना है, बिल्कुल चांस बनता है घोड़े का। दो नंबर विजनरी नीरज रावल जिसे कहते हैं यार, काफ़ी अच्छी राइडिंग थी बट उस दिन भी नहीं जीता और ओट भी काफ़ी ज़्यादा था यार, बल्कि ओट मुझे लग रहा था कम हो, और इस बारी कुलदीप के नीचे बिल्कुल घोड़ा जीत सकता है स्टार्ट टू फिनिश। और पाँच नंबर मैं रोल मॉडल को देख के चलूँगा यार, उसके बाद स्लो निकल के गुड थर्ड लगा है चौदह सौ में एक्रोबैट के साथ में, उससे पहले सोलह सौ में बी थर्ड लगा है पाथ ऑफ पीस के साथ में। और आठ नंबर है चिका बोनीता, अपसेट कर सकता है दोस्तों यहाँ पे। और जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, दो नंबर विजनरी कुलदीप एस और पाँच नंबर रोल मॉडल गौरव सिंह। आ जाते हैं दोस्तों ओक्स में, गोलकोंडा ऑक्स है, चौबीस सौ मीटर की ग्रेड टू की रेस है। और इसमें जो मेरा पहले मैं टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड में आ जाता हूँ दोस्तों।
एक नंबर है होपिंग क्लाउड यार आ, कहीं ना कहीं पे जसबीर सिंह जी का ये घोड़ा काफ़ी वैसे देखा जाए दूसरा तीसरा मतलब पाँच छः रन काफ़ी अच्छे हैं। सेकंड थर्ड अट्ठारह सौ तक भागने के बाद भी गुड सेकंड ही लगा है। और नोज़ की बिडिंग थी लास्ट टाइम उनसठ से सत्तावन जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है घोड़े को फाइनल एंट्री दी गई है यार। और उसके बाद है दो नंबर ह्यूमनटेरियन सूरज नेहरू साढ़े छः लेंथों से जीता, उससे पहले पाँच लेंथों से जीता है, चौबीस सौ जाना है, छः सौ मीटर एक्स्ट्रा। बिल्कुल ये घोड़ा भी यार उम्मीद कर सकते हैं। और ये भी फाइनल एंट्री है। तीन नंबर एनआरआई सुपर पावर यार आ, इस घोड़े की फाइनल एंट्री नहीं है और बिल्कुल डर भी भागा हुआ घोड़ा है यार सैलेंटो के साथ में पांचवा लगा था ये घोड़ा। यहाँ पे ये बिल्कुल चांस बनता है इस घोड़े का यार। नगट भी दोस्तों ग्यारह सौ जीता है, चौदह सौ जीता है, अब चौबीस सौ जाना है, देखते हैं श्रीनाथ के नीचे कैसा रन देता है। प्रिंसेस डाका भी दोस्तों अपसेट कर सकता है, ये भी डर भी भागा था सैलेंटो के नीचे, मतलब सैलेंटो के साथ में, और उस दिन श्रीनाथ बैठा हुआ था, ये छठा लगा था प्रिंसेस डाका और एनआरआई सुपर पावर पांचवा लगा था। तो आप समझ सकते हो कुछ हो सकता है ऊपर नीचे। और उसके बाद है छः नंबर क्वीन एनविड यार, बहुत बढ़िया विक्ट्री थी, घोड़ा बाहर हुआ, फिर थोड़ा सा एस ए एंटनी राज ने बहुत बढ़िया मैनेज किया घोड़े को, और फाइनली जिन घोड़ों को बीट किया है आर्टेमिस इग्नेसिया, वो भी अपने आप में बड़ा ही घोड़ा है यार, और बहुत बढ़िया विक्ट्री थी। उम्मीद करते हैं ड्राइवर के नीचे यार ये घोड़ा दोबारा जीते। और इस घोड़े की भी दोस्तों फाइनल एंट्री है और बुक के हिसाब से डे बेस्ट घोड़ा दे रहा है ये। तो इस रेस में दोस्तों जो मेरा फाइनल पिक रहेगा यार, तीन number NRI super power Akshay Kumar और छः नंबर क्वीन एनविड पी ट्रेवर। बाकी तीसरा घोड़ा यार सूरज ही समझ आ रहा है वैसे तो मेरे को, बट फाइनल में यही दो घोड़े पिक करके चलूँगा। और नौवीं रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1600 मीटर की रेस है। ग्रैंड ड्यूक थोड़ा सा लास्ट टाइम इक्यावन से टॉप वेट में जा रहा है घोड़ा, बट बिल्कुल ये घोड़ा यहाँ पे यार चांस बनता है इस घोड़े का। कार्निवल लेडी बहुत बढ़िया विक्ट्री थी लास्ट टाइम यार, ब्लड वेसल का इशू हुआ था और उसके बाद भी जीता है घोड़ा, और 200 मीटर शॉर्ट जाना है इस बारी। और सुपर स्टेलर उस दिन फेवरेट था यार, आ, इसको ही ब्लड वेसल का इशू हुआ था और अक्षय कुमार बैठा हुआ था और 200 मीटर शॉर्ट जाना है। चौथा हो गया था घोड़ा, काफ़ी लोअर वेट था, कोई इस बारी बिल्कुल उम्मीद कर सकते हैं ड्राइवर के नीचे एक बेटर रन दे घोड़ा जीते यार। क्वीन ब्लॉसम दोस्तों गुड थर्ड लगा है, उससे पहले स्लो निकला था घोड़ा कार्निवल लेडी के साथ में, घोड़ा ये भी बनता है। एल्पाइन गर्ल भी दोस्तों अपसेट कह सकते हैं आप। NRI ultra power last wicket अच्छी थी यार, आ, सवा दो रुपये के भाव में, और यहाँ पे उम्मीद कर सकते हैं अक्षय के नीचे दोबारा मतलब रिपीट करे घोड़ा। आकाश भी दोस्तों अपसेट कर सकता है। I am Superman 1600 metre का ही घोड़ा है यार, आ, क्लास फाइव में अच्छी विकेट थी निखिल के नीचे।
और सकर पंच भी दोस्तों स्लो निकल के स्लो निकल के थर्ड लगा हुआ घोड़ा है यार, घोड़ा ये भी यहाँ पे बनता है। और इस रेस में दोस्तों जो मेरा पिक रहेगा यार, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड रेस लग रही है वैसे, बट इसमें जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों तीन number super stellar P Trevor और आठ number NRI ultra power Akshay Kumar. Carnival lady और ग्रैंड ड्यूक मेरे को बिल्कुल दिख रहे हैं यार, थोड़े से ठीक लग रहे हैं वो घोड़े, बट कहीं ना कहीं पे जॉकी का जॉकी की वजह से भी मैं इन दोनों घोड़ों को पिक करके चलूँगा। आठ नंबर ऑलरेडी जीता हुआ है लास्ट टाइम और तीन नंबर ऑलरेडी बीट हो रखा है काफ़ी लोअर वेट में, लोअर रोड में। तो उम्मीद करते हैं बिल्कुल यार ट्रेवर के नीचे घोड़े को एक बढ़िया रन मिले इस बारी। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ ऑल द बेस्ट यार और बेस्ट ऑफ लक, और हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और गुनगुनाते रहें। <laughs> ठीक है भाइयों, इसके बाद मिलते हैं यार, हैदराबाद की रेस है तीन तारीख को। और ठीक है, बाय, टेक केयर मेरे भाइयों, बाय।